आज हम बनाएंगे मटन मंदी इसके लिए मटन चाहिए हमें 2 kg करीब में यहां पर मटन लूँगे और मटन के थोड़े से बड़े पीसिस होने चाहिए यह आप देख सकती है इस तरह करके हम बड़े पीसिस लेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा फैट भी होना चाहिए यह मस् कीजिए कि आप टू पीसिस भी यूज़ कर सकती है इसे अब हम एक प्रशा कुकर में डालेंगे आप इसे देशकी में भी पका सकती है और इसमें दो लिटर के करीब हम गरम पानी एड़ करेंगे साबुत एक बल्ब जो होता है लेसन का वो हम इसमें एड़ करेंगे इस तरह दो कर हम इसमें एड़ कर लेना है लोंगे हम इसमें डालेंगे तकरीबन चार से पांच से तत लोंगे हम इसमें डालेंगे काली मर्च जो साबत काली मर्चे होती है वो वान टीस्पून भर के हम इसमें अड़ करेंगे दारचीनी का एक टुकड़ा एक इंच का छोटा सा टुकड़ा हम आड़ करेंगे मेरे पास अवैलेबल नहीं है इसलिए में यहाँ पे हाफ टीस्पून सिनमन यहीं के दारचीनी का पाउडर यूज़ करूँगी हरी इलाइचा हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून तक्रीबन पांच से छे अदद हरी इलाइचा बनती है और यह अरेबिक स्पाइस मिक्स है जो जिसकी रेसिपे मैं आड़री आपको दी चुकी हूँ यह मैं इसमें डालोंगे वन टीस्पून सॉल्ट टेस्ट के हिसाब से मैं यहाँ पे वन टेबल स्पून यूज़ कर रही हूँ अब हम इससे प्रशर कुक करेंगे 30 मिनिट्स के लिए या फिर जब तक के मटन अच्छे से गलना जाए मटन को बहुत ज्यादा गला हुआ होना चाहिए अब हमें दूसरा बरतन लेंगे और इसमें इस तरह करके एक धहकता हुआ कोईला रखेंगे किसी भी अलिमूनियम फॉल में थोड़ा सा ओईल हम इसके उपर डालेंगे और बाकी का नीचे देच्च की में हम आधा कप डालेंगे आधा कप हमने ऑईल इसमें डाल लिया था और अब हम इसमें मजीद जो हमारे मसाले हैं वो हम इसमें डालेंगे आधा कप मेंसे टू टेबल स्पून मैंने अलग कर लिया है और जो कोईला था वो भी मैंने इसमें से निकाल लिया है और जो बाकी का तेल बचके रह गया है अब हम इसमें मसाले डालेंगे, इसमें तक्रीबन 3-4 अदद लॉंगे हैं, 3-4 अदद काले मिर्चे हैं, और 2-3 अदद हारी इलाइचिया हैं, किश्मिश हम इसमें एड़ करेंगे, 2 टेबल स्पून, प्यास हम इसमें एड़ करेंगे, दो मीडियम आप ले ले, या फिर ufen आप इसे, च॑प करे, आपमे on a table, को ऑन भेस चोप करेंगे, अब हम मसाले को एड़ करेंगे, प्यास को और hoffen जरीणे हैं, और इसमें एक शुखाववा लेपन में हुखर करेंगे, इसमें आप देख सकती हैं, या आप इसली शान्ण राट करेंगे। ने जबन सकती हैं थोड़ा से किसमें हम हॉल कर लेंगे और फिर मिसे इसमें शामिल करेंगे यहां पर मैं इसमें चावल एड़ कर रही हूं चावल मैंने भिगोई हुए थे तक्रीबन आधे गेंटे या फिर 40 मिनट के लिए आप चावलों को भिगो दे और इसके बाद इसको हम डालेंगे दे के साथ चला गया था और तीन कप अब हम इसमें यखनी एड करेंगे यखनी जो है वह मैंने चान ले थी जो मतन की यखनी थी उसे हम ने चान लेना है और अब हम इसमें तीन कप युज़ करेंगे याद रखें कि टोटल चार कप ही हमारा पानी हो गया है मेजरमेंट के लिए सेम कप यूज करें जो कप आप चावलों की मेजरमेंट के लिए यूज करें वही कप आप पानी की मेजरमेंट के लिए भी यूज करें तो इस तरह करके तक्रीबं साड़े तीन कप यह से चार कप के करीब हमने इसमें पानी डाल लिया है नमा कप अपने टेस्ट के हसाब से सकती है और अगर आप चाहें तो आप पाने को आवाइड भी कर सकती है आप इसमें सिर्फ यखनी भी यूज कर सकती है यह मतन हमारा अच्छी से बॉल हो गया है बहुत ही नारम है और अब हम इसमें इसके उपर कोटिंग करेंगे कोटिंग के लिए हमें वही वाला ओल और थोड़ा सा हलका सा पानी हमनेफि में एक्ट कर लेना है तके जो जफरान कर कलर है वह इसमें अच्छी से आजा़ा है vinden इस तरह हम इसे मिक्स करेंगे यह आप देख सकती है थोड़ा सा मैंने इसमें पानी एट कर लिया है तो जो सैफ्रोन का कलर है वो इसमें आ गया है अब हम इसे ब्रश की मदद से मटन के उपर लगाएंगे अगर आप चाहें और आपके पास ओवन नहीं है तो आप मटन को फ्राइंट पैन के उपर भी ग्र तो वह आप ग्रिल कर लें मैं यहां पर इसको ओवन में ग्रिल करूंगी तक्रीब दस मिनट के लिए मैं इसे ओवन में ग्रिल कर लूँगी इसके उपर मैंने यह सारा मिक्सचर लगा लिया है यह चावल अब हमारे बन गई हैं या देख सकती है कि चावल हमारे कुक हो तो वह हम बात में दम देकर इसे अड़्जस्ट कर लेंगे फ्लेम हम इस टाइम पर बहुत ही स्लो कर देंगे हलका साम इसे मिक्स करेंगे और इसके बाद जो मटन के पीसिस हैं जिसको हमने ग्रिल किया हुआ था वो हम इसके उपर रखेंगे यह आप देख सकती है कि इसको कलर आने तक थोड़ा सा हलका सा क्रिस्प होने तक मैंने इसको ग्रिल कर लिया है अब हम मटन के पीसिस चावलो के उपर रखेंगे और साथ ही अब हम इसे फिर से कोईले का धुआ देंगे इस्सरा करके हम कोईले का धुआ इसे देंगे कोईला रखेंगे देखता हुआ और इसके उपर हम ओयल डालेंगे और अब हम इसे किचन टावल से ढखेंगे और इसके उपर ढखना और मजबूती से रखकर इसे हम 10 मिनिट के लिए दम दे देंगे आंच हमारी इस टाइम बिल्कुल दम वाली आंच होनी चाहिए पांच मिनिट या पर दस मिनिट जितना आप आपके चावल में कच्छापन रहता हो तो आप उतना इसे दम दे कर इसे दम पर पका सकती है और यह हमारी मटन मंदी रैडी है मटन मंदी रैस हमारे रैडी है आप इस तरह करके इसे सर्फ कर सकती है सैलड के साथ और अबले हुए अंडो के साथ उमीद है आपको मेरी रेसिपी जरूर पसंद आएगी आप इसे जरूर ट्राइ कीजिए और अगर आपको मेरी वीडियो अज़र ची लगती है तो मेरी च